हेलो प्रेंट्स आज हम च्रियार्पीसी की चैप्टर 17 में सेक्षन 211 से सेक्षन 217 के बारे में डिस्कस करेंगे इसका फर्स्ट पार्ट है फार्म आप चार्ज जो चार्ज है उसको फार्म कैसे किया जाएगा उसकी क्या कंडिशन सोंगी यह इसके फर्स्ट पार्ट में बताया गया इसका सेक्षन 211 कहता है चार्ज में क्या क्या लिखा जाएगा जो चार्ज बनेगा उसमें क्या चीज मेंसन की जाएगी इसके बारे में सेक्षन 211 बताता है इसमें फर्स्ट पार्ट इसका सब क्लास है इस्टेट आफेंस जो आफेंस है जो आरोब है उसको परिभासित किया जाएगा आरोब को डिक्टेट किया जाएगा कि आप पर इस बात का आरोब लगाया गया है और उस आरोब के बाद में उसके सेक्षन को नेम लाइक आईपेसी इसके अक्ट राजे से कहा गया कि आपको 360 आईपेसी के तहट या 302 के आईपेसी के तहट या 2 by 3 गेंगेस्टर आक्ट के तहट इस तरीके से उसके आक्ट का नाम भी उसमें लिखा जाएगा अगर उसमें से उस आक्ट का नाम नहीं लिखा तो उस घट उस आफेस को उस आरोब को इस पैसिफाइट करना पड़ेगा और जो लीगल कंडिशन है कि आपने यह घटना की जिस पर इस धारा के तहट यह आरोब है उसको आरोब को लिखना पड़ेगा कि उसके द्वारा की गई घटना और उस सेक्शन में जो घटना है उससे उसको एक्यूवेलेंट बना करके लिखना पड़ेगा रिटिन इन दे लेंग्वेज आप तक कूट और अरोब उस भासा में लिखा जाएगा जो भासा कोट की भासा होगी और नेक्स्ट दफाक्ट और नेक्स्ट दफाक्ट देट प्लेस आपी ब्रीवेस कन्विक्शन सैल भी स्टेटेट इन दे चार और जो चार्ज होगा अगर वह सजा उसको मिल चुकी है तो उसको भी मैंशन किया जाएगा उसमें तो यह तो हो गया कि चार्ज को जो फ्रेम करेंगे उसमें क्या क्या चीज़े लिखी जाएंगी वह बाते सेक्शन 211 में बताता है अब सेक्शन 212 में कह रहे हैं कि पार्टिकुल एस टू टाइम प्लेस कि आपको इस ब्यक्ति के साथ में इस दिन इस समय पर यह घटना हुई वह भी चीज़े उसमें बेंसन की जाएंगी दर टाइम एंड प्लेस आप अलेस डॉफन उसके बारें भी उसको उसमें लिखा जाएगा उसके बाद का इनक्रिमिनल बीच आप ट्रस्ट, डिस्वनेस्ट, मिस एप्रोप्रेशन एज मनी और अगर कोई ऐसी चीज़े हैं उसमें क्या क्या मैंसन किया जाएगा टाइम प्लेस उस परसन के बारें मैंसन किया जाएगा और अगर कोई मोविल प्रापरटी है या किसी रुपे लेने के आरोप में ऐसे बात उस परें आपको जोइलरी लенे के आरोप में तो उसमें एक आतन के ले हैं एर बारे और अगर कोई चीटिक करी गई तो उस चीटिक है specified name दे करके उसमें लिखा जाएगा लेकिन वो जो specified दिया गया कि आपने इस दिन इनके साथ ये घटना करी दूसरे दिन ये घटना करी तो जो first घटना को हम लिख रहे हैं और जो last घटना को लिख रहे हैं आरोप में उन घट ये भी उसमें section 212 में कहा गया कि उनको भी mention करना पड़ेगा कि एक तो place time और date और किस person के साथ में किया गया च्छल वो च्छल के बारे में लिखना पड़ेगा कि आपको पला के साथ में इस च्छल के आरोप में या इस धुकाधरी के आरोप में या इतनी आपको mobile property के उसमे में दस प्लाट के उसमें या इस मकान के उसमें या उसकी इतनी ज्वैलरी के इसमें तूसको specified भी किया जाएगा यह section 212 में अब section 213 कहता है when manner of committing offense must be stated अगर section 211 और 212 में से कोई भी specified नहीं हो रहा है तब क्या करना पड़ेगा then particulars of the manner in which the alleged offense was committed will be sufficient for that work तो वो manner वो तरीका वो उसको specified बिलकुल करना पड़ेगा जिससे accused उस बात को समझ जाए कि उस पर यह आरोप लगाया गया है इस बात के लिए इस सजा के लिए या इस घटना के लिए उस पर यह आरोप लगाया गया वो abused उस बात को समझ जाए इस तरीके से उसको specified करना होगा अब बात आती section 214 की words in the charge taken in sense of law under which offense is punishable अब उसमें कहा गया कि जो सब्द चार्ज में लिखे जाएंगे उन सब्दों का वही अर्थ समझा जाएगा कि जो उस act में उस सब्द का अर्थ बदाया गया है अब जैसे IPC के किसी सब्द का अर्थ उसमें बदाय गया कि आपने इसके साथ में ये दोखा दड़ी की है तो जो दोखा दड़ी की परिभासा IPC में दी गई होगी उसका मेनिंग दोखा दड़ी का वही समझा जाएगा तो आरोप में जो सब्द लिखे जाएंगे वह सब्द उस act में जो उन सब्दों को परिभासित किया गया जो उन सब्दों का अर्थ लिखा गया वह वही आर्थ उसमें समझा जाएगा वी सेक्षेन 214 में कहा गया आप सेक्षेन 251 में जातेए इफेक्ट अप एरर्श अगर चार्ज में कोई इफेक्ट एरर्श आ गया कोई तूती पूर्यों सब्द लिख गया तब क्या होगा इए तब ही ताक्त्विक माने जाए उस गलती से accused भुलावे में आ जाए मतलब वो समझ ही न पाए कि इस सब्द का मेनिंग क्या हो रख्या है और उस सब्द के कारण उसका जो न्याय है जो उसको justice मिलना था वो मिलने में गलती हो जब वो मिलने वाला हो मतलब उसको माफ होने वाला हो इसको वो समझ नहीं पाया तभी उसको इरर माना जाएगा otherwise इसको इरर नहीं माना जाएगा मतलब चार्ज में जो एक वारफ्रेम हो गया उसके सब्द का तातिक भुल तभी मानी जाएगी जब उस सब्द से accused के जो सजा मिलनी है उस पर प्रभाव पड़ जाए और वो समझ ना पाये तभी उसको माना जाएगा दरवाई उसको नहीं माना जाएगा अब section 216 के बारे माँ जाते हैं court में alter charge जो court है वो उस charge को बदल भी सकता है court क्या कर सकता है? charge को बदल सकता है alter and add any charge at any time before the judgment pronounce उसमें जब तक की सजा का सजा की उत्गोषणा नहीं हो जाती सजा के लिए court declare नहीं करता है उसके पहले किसी भी stage पर court उपने charge को alter कर सकती court अपने charge को परिवर्तित कर सकती court ने जो charge बनाया आरोप बनाया है उस आरोप को परिवर्तित कर सकती है और उसमें से कहा जो परिवर्तित करेगी charge को court वो court उस accused को पढ़ करके सुनाएगी और उसको explain करेगी कि आप पर अब यह आरोप इस इस तरीके से है और आरोप की condition वहीं होंगी जो 211,212,213 में दी गई तो उसको पढ़ करके सुनाएगा उसको समझाएगा और अगर उस charge से जो frame किया गया उससे उस परिणाम पर उस result पर या उस judgment पर परभाव पढ़ने वाला है तो फिर court क्या करेगी कि witnesses का re-examination करवा सकती है या उनको re-sumon कर सकती है कि इसको पुना बुलाया जाएगा और इस आरोप के लिए उससे उसका chief और उसका cross किया जाएगा ठीक और अगर अन्य कोई जो witnesses हो चके हैं उनकी अलामा भी किसी witnesses की जरूरत पढ़ती है तो फिर उसको भी court बुला सकती है जामनेशन के लिए अब इसमें से चक्टर 17 के चार्ज का section first फार्म आफ चार्जेस की चार्ज कैसे फार्म होगा यह बहुत इसी तरीके से चार्ज कैसे फार्म करते हैं इसका section 211 में है प्लेज टाइम और पूरा परसन का डिटेल भी मैंशन होगा कि इस परसन के लिए इस दिन इस समय पर आपने यह घटना इस तरीके से कारिद की वह भी होगा अगर उसमें प्रापर्टी हैं कई हैं जोड़ी हुई हैं तो उसको एक समय बताया जागा अगर ज़े दिया अध जाएगा उसमें स्पैसिविक चीजे लिखी जाएगी और सक्षण 211 नहीं है उनके तहर तो उसको ऐसा इसा स्पैसिपाई किया जाएगा जैसे कि वह जो आक्यूजड है और सक्षण 214 में कहा उस सब्दों का जो चार्ड में लिखा गया वही अर्थ होगा जो उस एक्ट म कि मानी जाएगी जब उससे उस अक्यूजड के आरो जब उससे उसके जजमेंट पर प्रभाव पड़ रहा हूं तभी माना जाए तरवाई नहीं माना जाएगा 216 में कहा गया कोड कभी भी चार्ड को बदल सकती है विफोर दप्रणाउंस अब जजजमेंट जजमेंट के उस गोशना करने के पहले और जब चार्ड सेंज करेगी तो 217 में कहा कि जो विटनेशेस हैं उनको रिखामिन करा सकती है रिसमन कर सकती है और या तो अगदर सेक्षिन 218 से हम नेक्स्ट पार्ट में डिसकस करेंगे ओके थैंक यू जैए